तो जो लड़का जब दस साल का जब हो जाता, जो लड़का ये व्यवस्था को याद करने में, मूसा के पांच ग्रंथों को याद करने में जब वो समय बिताता और वो उसको याद कर लेता था, तो वो बच्चा जो है आगे की पढ़ाई के लिए जा सकता था। अगर वो बच्चा इसमें फेल हो गया तो आगे की पढ़ाई वो नहीं कर सकता था। तो दस साल के बच्चे को उनका रब्बी जो होता था, गुरु जो होता था, वो कई सवाल पूछता था। वो उत्पत्ति की किताब से हो, निर्गमन की किताब से हो, वो गिनती की किताब से हो, व्यवस्था विवरण की किताब से हो, इन सारे किताबों से वो सवाल पूछता था और उन सवालों का जवाब ये छः साल के बच्चों को देना होता था। छः से दस साल के जो बच्चे होते हैं उनको देना होता था। और जो बच्चे उसमें एक्टिव थे, याद करने में, पढ़ने में, व्यवस्था को समझने में, वो बच्चे आगे की पढ़ाई को कर सकते थे। अगर नहीं तो फिर उनका रब्बी, उनका गुरु उनको वापस अपने अपने घरों में।